हेलो फ्रेंड्स वैलकम टू माई चैनल आज हम यह मिक्की माउस पर्स बनाएंगे तो इससे बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहां पर देखिए यह कुलिटिंग पीस ले लिया है इसकी जो लैंथ और विट है स्क्रीन पर दिख रही है अब मैंने यह सरकल ले लिया है आपक मार्क लगा सकते हैं इसका डायमीटर जो है इतना है अब मार्क लगाने के बाद हम इस कुलिटिंग पीस को कटिंग कर लेंगे तो दो सरकल हमने यहां से निकाल लेने है अब देखिए इस तरीके से हमें इस सरकल का रेडियस नाप लेना है तो यह आ रहा है ट्वेंटी आई है अब देखिए यहां से हम एक फरंट पॉकेट बनाएंगे तो इसके लिए हमने यहां पर कटिंग कर लिया है कटिंग करने के बाद इसकी लैंड के बराबर जिप डोनों हिस्सों में स्टिच कर लेंगे सरकल के बराबर एक लाइनिंग ले लेंगे और यू रखके स् की अब देखिए हमने यहां पर जो यह स्ट्रिप ले थी कुल्टिंग यहां पर हमने जिप ले ले ली है 12.5 इंच की और जिप की लेंग के बराबर एक पीस कट कर लिया है और इसे हम सेंटर से भी काट लेंगे कटिंग करने के बाद इस जिप को हम इन दोनों कुल्टिंग पीस के बीच में रखकर स्टिच लगा लेंगे तो यह हमने स्टिच करके तयार कर लिया इसके बाद जो बचाओा साइड वाला कुल्टिंग पीस है इनने दोनों साइड पे रखकर स्टिच लगा लेंगे स्टिच लगान के बाद देखिए हमारा तयार हो गया है अब दोनों साइड को मिला कर जो जीप वाला हिस्सा है इसका मीट पॉइंट निकाल लेंगे अब इस मीट पॉइंट को और ये जीप वाला हिस्सा जो है ये उपर की साइड रहेगा तो यहाँ पर भी हम मीट पॉइंट निकाल लेंगे अब इस मार्क को और जो जीप का हाफ पॉइंट हमने लगाया था इन्हें हमें आपस में मिला कर यूं स्टिच कर लेना है तो ये देखिए हमने स्टिच कर लिया है इसके बाद हमने यहाँ पर एक ये छोटा सा बाउल लिया है इसके अकॉर्डिंग हमें ये पीस कटिंग कर लेना है तो ऐसे हमें चार पीस काट लेने है इन चारों में से दो पीसिस को आपस में रखके स्टिच लगा लेनी है इसे टर्न कर लेना है और देखिए जो हमारा साइड में से कुल्टिंग पीस के ये एक्स्ट्रा कपडा निकला था इसको हम चोटे-चोटे तुकडों में कट कर लेंगे और इसे इनके अंदर फिल कर लेंगे फिल करने के बाद देखिए हमने यहां से 5 इंच में मार्क लगाना है और यह मैंने हैंडल ले लिया है वन मीटर का अब अपनी अकॉर्डिंग हाइड का अकॉर्डिंग छोटा बड़ा हैंडल ले सकते हैं और यहां पर हम इस को रखेंगे और स्टिच लगा लेंगे अब देखिए यह जो हमारे हिस्से हैं यह उपर की साइड आएंगे तो इसका भी बीट पॉइंट हमें निकालेना है और जो जिब का हमने मीड पॉइंट निकाला था इस पे मैंने मार्क लगा लिया है तो इसको और इसके मीड पॉइंट को आपस में मिला के हमें स्टिच लगा लेनी है अब देखिए इस ट्रिप ले लिया मैंने उरेब इसे हम किनारो की फिनिशिंग कर लेंगे तो देखिए हमने किनारों की फिनिशिंग कर ली है अब जो ये हमने हैंडल बनाए है इसको हम यहाँ पर हाथ की सुई से तांका लगा लेंगे जिससे की एकदम खड़े रहेंगे तो एक फ्रेंट में और एक बैक पॉकेट हमारी बन गई है तो दो पॉकेट वाला ही मिक्की म आउस पर्स बनके तयार हो गया है वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जर कीजिएगा जाज से ज्यादा शेयर कीजिएगा और इसी तरीके के वीडियो अगर आपको देखने अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो को एंड तक देखने